हेलो फ्रेंड्स, जब भी कोई नामची स्टॉक, हाई लिक्विडिटी वाला स्टॉक, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई विप्रो एग्जाम्पल के लिए मैंने विप्रो का स्टॉक लिया है, ये अगर अपने रेंज बाउंड के अंदर काफ़ी लंबे समय से बंद होता है, लंबे समय इन the sense हम इंट्राडे की बात करेंगे तो हमारे लंबा समय 1 डे 2 डे हो, काफ़ी लंबा समय हो जाता है इंट्राडे के लिए। अगर हम टेक्निकल करते हैं क्योंकि 5-5 मिनट के कैंडलस्टिक पैटर्न पे काम करना होता है इंट्राडे के लिए, मैक्स टू मैक्स 15 मिनट तक का कैंडल हम ले सकते हैं। और किस स्पेशल केसेस में हम लोग 1 डे कैंडल स्टिक पैटर्न को भी उठाते हैं, लेकिन मोस्टली हम लोग 5 मिनट का कैंडल स्टिक पैटर्न को कंसिडर करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी जैसा मैं बोल रहा था कि कोई भी स्टॉक जैसे कि विप्रो जैसा एक अच्छा खासा दिग्गज टाइप का स्टॉक, हाई लिक्विडिटी वाला स्टॉक अगर अपने रेंज बाउंड के अंदर ट्रेड कर रहा हो और स्पेशली लेस देन 2% में अगर वो ट्रेड कर रहा हो, तो जब वो ब्रेकआउट देता है तो उसमें एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलता है। तो फ्रेंड इसी तरह के स्टॉक्स हम आगे डिस्कशन करने वाले हैं। तो फ्रेंड चलिए बात कर लेते हैं 24 जन यानी मंडे को हम कौन कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड करने वाले हैं और उन पे हम क्या क्या हमारे लेवल्स रहेंगे। उसके पहले हम बात करेंगे आज के रिजल्ट के बारे में, कल के लिए स्टॉक्स, टेलीग्राम पे जो स्टॉक्स है उनका कहाँ एसएलएट हुआ, क्या टारगेट अचीव हुआ है, व्हाट्सअप पे जो मैंने स्टॉक्स प्रोवाइड करवाया उनका क्या परफॉर्मेंस रहा है। साथ ही चार्टिंग स्कैनर के थ्रू हम लोग एक स्टॉक्स निकालेंगे और उस पर हम लोग देखेंगे कि हमको लेवल किस तरह निकालना होता है। तो फ्रेंड्स चलिए, जो भी हमारे स्टॉक्स रहेंगे वो हमारे ब्रेकआउट इंटरनेशनल पे बेस्ड रहते हैं इन जनरल। तो जब भी कोई स्टॉक हमारा ब्रेकआउट देता है तो आप लोगों को उसके लाइव अलर्ट टेलीग्राम पे मिल जाते हैं, या फिर इस बार मैं आप लोगों को अलर्ट यहीं पर देने वाला हूँ लेवल्स कि भाई क्या क्या लेवल्स रहने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड चलते हैं हम लोग हमारे टेक्निकल चार्ट की ओर। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बाई और शॉर्ट सेल दोनों के लेवल्स निकाल के रखे हुए हैं। तो लेकिन मैं हमेशा यही बोलूँगा फ्रेंड्स कि आप लोग थोड़ा कोशिश कीजिए समझने का कि भाई किस तरह हमने लेवल्स निकाले हैं। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर हमारा जो है फिर से वही रेंज बाउंड वाला सिनेरियो क्रिएट हुआ है, लेकिन यहाँ 3% का रेंज बाउंड हुआ है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे स्टॉक ने कल, ये लेफ्ट साइड कल का मार्केट, राइट साइड आज का मार्केट, यहाँ पर उसने एक सपोर्ट लिया, बाउंस किया, सपोर्ट लिया, बाउंस किया और यहाँ पर रेजिस्टेंस लेकर वो तेज़ी से सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पे अंदर कंसोलिडेट होता हुआ ट्रेड किया है। तो अब कल अगर इसको ब्रेकआउट देता है तो हमारा बाई कॉल एक्टिवेट होता है, उसके लेवल्स यहाँ पर है। ब्रेक डाउन देता है तो हमारा शॉर्ट सेल कॉल एक्टिवेट। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ मैं ये बोलना चाहूँगा कि हमारा बाई कॉल ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों को इसमें सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अगर हमारा बाई साइड अगर ये ब्रेकआउट देता है तो हमको इसमें काफ़ी अच्छी संभावना देखने को मिलती है compare to short selling side. तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं फ्रेंड्स, विप्रो। जैसा कि मैं आपको वहाँ पे एग्जांपल में बता रहा था, तो फ्रेंड्स यहाँ इसका मैं परसेंट मूवमेंट भी दिखा देता हूँ कितना परसेंट ये कंसोलिडेट हुआ है। ये देखिए फ्रेंड 1.5% के आसपास रेंज बाउंड में ये कंसोलिडेट कर रहा है। इसको मैं ऑटो कर देता हूँ, ओके।
इनके लेवल्स थोड़े यहाँ पे अलाइन कर देता हूँ ताकि लेवल्स देखने को मिल जाए। तो फ्रेंड्स जो विप्रो का स्टॉक निकाला, ये मैंने स्कैनर, मेरा चार्टिंग स्कैनर उसके थ्रू निकाला, तो आप लोगों को बताने वाला हूँ कि भाई किस तरह इसमें निकला। तो जो चार्टिंग स्कैनर है वो काम करता है, कोई भी स्टॉक ने अपने फर्स्ट 15 मिनट का low and high not broken entire day, इस स्ट्रेटजी पे काम करता है। तो उसमें विप्रो निकाल के दिया है। तो फ्रेंड देख लेते हैं विप्रो ने क्या रियली अपने फर्स्ट 15 मिनट का हाई और लो को ब्रेकआउट दिया है या नहीं दिया है। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये रहा पहला 15 मिनट का कैंडल, तो उसने अपने हाई और लो को ब्रेकआउट नहीं दिया। और साथ ही एक और अच्छी चीज़ ये है कि फ्रेंड 1.6% का इसने रेंज बाउंड होके यहाँ पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो फ्रेंड्स कल अगर इसमें आप देख सकते हैं, एक और चीज़ बताते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम जो बॉक्स बनाते हैं तो कल अगर इस बॉक्स को वो ब्रेकआउट देता है ऊपर की तरफ तो हमारा बाई कॉल एक्टिवेट होता है, और डाउन की तरफ करता है तो शॉर्ट सेल कॉल होता है, जिसके लेवल्स यहाँ पर देकर रखे हैं दोस्तों मैंने। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि भाई यहाँ पर भी बाई साइड अगर जाता है तो यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिला, तो यहाँ भी बाई साइड थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाएगा अगर ये ब्रेकआउट देता है। शॉर्ट सेल साइड भी काफ़ी ठीक है क्योंकि 1% 2% के अंदर ही इसने रेंज बाउंड पे अपना ट्रेड करता हुआ क्लोज हुआ है मार्केट, और बिल्कुल मिडिल पे क्लोज हुआ है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो कल काफ़ी संभावना कि ये कॉल हमारा फेल ना हो, नहीं होगा, एक्टिवेट होने की काफ़ी संभावना होती है इस तरह कॉल में, क्योंकि बीच में क्लोज हुआ है, कितना गैप अप ओपन होगा, इतना गैप अप भी ओपन होता है तो भी कितना जाएगा, यहाँ पे हुआ तो भी काफ़ी हमको चांसेस मिलते हैं कि ये एक्टिवेट हो। लेकिन कंडीशन फ्रेंड्स एक ही है कि इसका प्राइस इन दोनों ग्रीन और रेड लाइन के बीच में ओपन होना चाहिए। ट्रेड करता हुआ ब्रेकआउट देगा बाई कॉल, ब्रेकडाउन देगा शॉर्ट सेल कॉल। तो फिर ऐसा नहीं हो कि नीचे से ओपन हुआ है, गैप डाउन ओपन हुआ, फिर यहाँ पे टकराया, फिर यहाँ से नीचे गया, इस तरह हमारा कॉल एक्टिवेट नहीं होगा। या फिर सेम अदर वे में ऊपर की तरफ गैप ओपन हुआ, यहाँ आया, फिर यहाँ से उसने लिया, तो इस तरह हमको पोजीशन नहीं लेना है, तो हमको फ्रेश ब्रेकआउट चाहिए। अभी फ्रेंड्स बचे हुए मैं 4 स्टॉक्स लेके आया हूँ, बचे हुए और 2 स्टॉक्स हैं, उनके पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को थोड़ा एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि मैं जो आज स्टॉक्स दिए थे उनका हम रिजल्ट जान लेते हैं और उनमें किस तरह ट्रेड लेना होता है। तो ये तो थे सिंपल स्ट्रेटेजी भी बेस्ड फ्रेंड, बस ब्रेकआउट दिया हमने ट्रेड ले लिया। कुछ स्टॉक्स अब मैं जो दिखाने वाला हूँ उनमें थोड़ा सा हम लोगों को एक्सपीरियंस चाहिए होगा कि भाई इनमें किस तरह हमको ट्रेड लेना होता है। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं, एक आज के लिए दिया था मैंने, इसको ब्रेकआउट देगा तो हमारा बाई कॉल एक्टिवेट होना था, लेकिन ब्रेकआउट नहीं हुआ, सीधा गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद नीचे की तरफ चला गया, तो ये कॉल हमारा एक्टिवेट नहीं हुआ, तो इसमें ट्रेड नहीं लेना था। दूसरा कॉल था फ्रेंड <coughs> ये रहा, ये कॉल हमारा फर्स्ट 5 मिनट में ही एक्टिवेट हुआ। एक्टिवेट होने के बाद उसने यहाँ पर हमारा टारगेट अचीव करवाया, उसके बाद यहाँ पे थोड़ी देर कंसोलिडेट हुआ, उसके बाद फिर से मार्केट फॉल हुआ, उसकी वजह से दोबारा फिर से ये फॉल हुआ और आखिरी में थोड़ी सी रिकवरी दिखाते हुए क्लोज हुआ है।
और फ्रेंड्स इसके अलर्ट जो वगैरह है वो टेलीग्राम पे आप लोग नीचे लिंक दे रखी है, फ्री ऑफ कॉस्ट से टेलीग्राम लिंक, वो ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, एक और स्टॉक था ये वाला, यहाँ पर भी इसने पिछले 2 दिन से एक रेजिस्टेंस बनाया, फिर यहाँ पे कप एंड हैंडल पैटर्न बनाता हुआ यहाँ पे क्लोज हुआ था। और अगर ये आज खुलता और ऊपर की तरफ जाता तो हमारा बाई कॉल एक्टिवेट होता, लेकिन फिर से गैप डाउन ओपन हुआ, तेजी से नीचे की तरफ गया, ये कॉल हमारा एक्टिवेट नहीं हुआ। तो फ्रेंड एक्टिवेट होगा तभी हमको इसमें पोजीशन लेना होता है। अब एक ग्रासिम, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड मेरा जो ग्रुप है पेड ग्रुप, यहाँ पर मैंने इसके लेवल्स प्रोवाइड करवाए थे 9:20 पे, बिल्कुल 9:20 पे यहाँ पर वो एक्टिवेट हुआ। फ्रेंड यहाँ पर देखना एक चीज़ को ध्यान देना कि ये भी वही सिनेरियो बना जो मैंने आज विप्रो में फर्स्ट स्टॉक में मैंने निकाल के दिया था। परसेंटेज देख लेते हैं, ये देखिए ये भी सेम 1.5% के आसपास फर्स्ट 15 मिनट के कैंडल की हाई लो को ब्रेकआउट ब्रेकडाउन नहीं दिया, और जब उसने ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दिया तो ये देखिए तेज़ी से फॉल देखने को मिला है। सेम स्ट्रेटजी पे हम लोगों ने यहाँ विप्रो को भी निकाला है। तो यहाँ भी फ्रेंड्स सेम चीज़ है। तो विप्रो और आज का जो हमारा टारगेट हुआ देख सकते हैं, फिर से आप टेली कर सकते हैं। फर्स्ट 15 मिनट के कैंडल को अप और डाउन दोनों ब्रेकआउट ब्रेकडाउन नहीं दिए। और यहाँ पर भी इसने भी ग्रासिम ने भी ऐसा ही किया था फ्रेंड्स, प्रीवियस डे का जो था यहाँ पर उसने अपने प्रीवियस डे के अप एंड डाउन के लोअर हाई को ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं दिया था, और जैसे ही उसने ब्रेकडाउन दिया तो हमारा कॉल तेज़ी से यहाँ पर एक्टिवेट हुआ और डाउन की तरफ गया। तो ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट स्टॉक दिया था भाई पेटीएम। पेटीएम भी यहाँ पर मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप में प्रोवाइड करवाए थे इसके लेवल्स, बाकी तो मैं यूट्यूब पर करवा ही देता हूँ, लेकिन ये दो एक्स्ट्रा मैंने ढूंढ के निकाले थे रनिंग मार्केट के समय। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी इसने सपोर्ट लिया था, तेज़ी से फॉल हो रहा है फ्रेंड्स ये पेटीएम काफ़ी दिनों से। मैं कभी भी उठो शॉर्ट सेल करो पैसा बनाओ, डेट सेट, इतना सा स्ट्रेटेजी अपना रहा हूँ मैं पिछले 4-5 दिनों से। ये नॉट एक ही बार नहीं, मैं कई बार 2-3 बार ये दे चुका हूँ शॉर्ट सेलिंग पे। लेकिन फिर एक चीज़ का ध्यान रखना है, कब देना है कि वो गिरता है तेज़ी से, रेड रेड बन रहा है, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सांस ले रहा है, थम रहा है, उसके बाद फिर थोड़ा सा 10-15 मिनट उसको करने दो, फिर उसको ब्रेकआउट देता है, ब्रेकडाउन देता है, तब हमारा शॉर्ट सेल कॉल एक्टिवेट होता है। तो इस तरह में 3-4 बार इसे मैंने यहाँ पर दिया हुआ है ये कॉल। जो लोग मेरे काफ़ी लंबे समय से जुड़े हैं उनको पता है, पेटीएम पता नहीं काफ़ी तेज़ी से फॉल हो रहा है इंटरनेशनल मार्केट में, सभी जगह तेज़ी से फॉल हो रहा है। तो बस इसमें उठो, शॉर्ट सेल करो, पैसा बनाओ, डाउन पे बाई करके निकल जाओ, सिंपल सा। लेकिन एक चीज़ को ध्यान रखना है friends, red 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 बनना है, थमना है और सपोर्ट लेना है 10-15 मिनट का, फिर अगर ब्रेक डाउन देता है तब हमको उसे पोजीशन लेना है। तो यहाँ पर हमने यही किया और हमारा अच्छा खासा आराम से टारगेट अचीव हुआ था। <coughs> सिंपल स्ट्रेटजी थी दोस्तों इसमें फ्लेक्सी। ओके, तो फ्रेंड्स ये अपर सर्किट वाले स्टॉक आ गए हैं फ्रेंड्स, जो काफ़ी समय से पूछते थे अपर सर्किट कैसे लेना है, क्या लेना है। तो मैं आज वीकेंड का वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा लंबा ही बनेगा, चलेगा। तो मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि भाई अपर सर्किट एंट्री ओपनड, इन जनरल अपर सर्किट क्या होता है, जब भी कोई स्टॉक्स एक अपने रेंज रैपिडली उसमें एक बड़ा मूवमेंट आता है तो एक 5 से 10% 20% एक as per the SEBI rules उसमें एक अपर सर्किट लगता है। अपर सर्किट यानी कि उस समय उसमें trading रुक जाती है, बायर्स सेलर्स कोई भी उसमें डील नहीं होती है। तो सेम यहाँ पर देख सकते हैं कि भाई 12:29, 12:29 कहाँ रहा, यहाँ पर है फ्रेंड 12:29। इस मोमेंट पे यहाँ पर कुछ सेलर्स बायर्स अवेलेबल थे, थोड़ी देर के लिए अपर सर्किट ओपन हुआ और इमीडिएटली हमने यहाँ पे 4 मिनट 6 मिनट बोल सकते हैं, 29 से 35, नहीं एक मिनट यहाँ पे मैंने बताया नहीं अपर सर्किट कब लगा, तो 6-7 मिनट के बाद यहाँ पे अपर सर्किट लग गया था, उसके बाद अपर सर्किट पे ही रहा। और यहाँ पर फ्रेंड्स मुझे काफ़ी इसमें कमजोरी नज़र आ रही है, क्यों? क्योंकि जब मार्केट ही तेज़ी से फॉल हुआ तो यहाँ पे फिर से क्लोजिंग के साथ at the time of market closing मुझे यहाँ पे अपर सर्किट खुला हुआ मिला है। तो फ्रेंड्स ये थोड़ा इस तरह का स्टॉक जो काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं कि अगर मार्केट क्लोजिंग, जहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स कल मार्केट क्लोज हुआ अपर सर्किट के साथ, तो सीधा नेक्स्ट डे हमको 5% मूवमेंट देखने को मिला। यहाँ भी मार्केट क्लोज हुआ अपर सर्किट के साथ, लेकिन आज जो है फ्रेंड्स यहाँ पे काफ़ी कमजोरी देखने को मिल रही है। मार्केट क्लोज होते समय उसने काफ़ी नीचे गया, लेकिन क्लोज हुआ यहाँ पर, हालांकि अपर सर्किट पे क्लोज नहीं हुआ है, तो थोड़ा रिस्की मान सकते हैं इस स्टॉक्स को कल के लिए, मंडे के लिए। तो हो सकता है मंडे है तो लोग वीकेंड को पोजीशन कैरी नहीं करना चाहते हो, इसलिए यहाँ पे निकल गए और कल अगेन they, मतलब अगेन they can buy, पता नहीं जो भी हो, ठीक है। नेक्स्ट था एक और है भाई, ये रहा ग्रीन पावर। अब ग्रीन पावर में फ्रेंड्स एक अलग मेथड है, मैं आपको बताता हूँ क्या मेथड है। यहाँ पर तो क्या हो रहा था, अपर सर्किट पे अपर सर्किट लग रहा है, जैसे विंडो ओपन मुरी हम अंदर एंट्री हो गए। लेकिन नेक्स्ट स्टॉक जो है वो भी अपर सर्किट बेस्ड है, लेकिन उसमें लोअर सर्किट लग रहे। कहाँ गया भाई power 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 green power, okay क्या था भाई ग्रीन पावर में ढूंढ, यहीं पे निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ग्रीन पावर ओके नहीं, ओके ये रहा। तो फ्रेंड जैसा मैं बताता कि जो ये वाला था कहाँ गया भाई, ओके इसमें हम लोगों को अपर सर्किट लग रहे थे और जैसे ही विंडो ओपन हुई हम एंट्री ले रहे थे, लेकिन ग्रीन पावर ओके इसमें क्या हो रहा है फ्रेंड, इसमें लोअर सर्किट लग रहे थे, ये देख सकते हैं आप प्रीवियस डे सॉरी या यहाँ पे लोअर सर्किट लगा, फिर लोअर सर्किट लगा। तो जैसे ही लोअर सर्किट टूटा, प्रीवियस स्टॉक में हम अपर सर्किट टूटने की बात कर रहे थे, यहाँ पे लोअर सर्किट टूटा और हमने सीधा यहाँ पे एंट्री ले ली। इसमें क्या फ़ायदा होता है फ्रेंड्स, जब लोअर सर्किट टूटता है तो हमको इस दिन का भी 5% हमको एक्युमुलेट हो जाता है, और दूसरे दिन का भी अगर गैप ओपन हुआ तो दूसरे दिन का भी हमको 5% इसमें देखने को मिलता है। ओके अभी देख सकते हो क्लियर कट दिख रहा है यहाँ पे।
यहाँ पे फ्रेंड्स इसमें अपर सर्किट पे अपर सर्किट चल रहा था। तो फ्रेंड्स ये हाई रिस्क हाई गेन होते हैं, जैसे सबको पता है जो काफ़ी टाइम से जुड़े हुए हैं। तो जब इसमें जितनी स्पीड अपर सर्किट लगते हैं इमीडिएटली हमको पोजीशन प्रॉफिट बुक करना होता है फ्रेंड्स, नहीं तो उसमें लोअर सर्किट लग जाता है, फिर हमको बाहर नहीं निकल सकते जब तक कि लोअर सर्किट नहीं टूटेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, किसी ने अगर यहाँ लिया होगा 5%, 10%, 15% का प्रॉफिट तो हुआ, लेकिन यहाँ पे उसको अलर्ट रहना है कि भाई कब उसका अपर सर्किट खुला। दिखा देता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर उसका अपर सर्किट खुला इस मोमेंट पर। तो अपर सर्किट जैसे ही खुला, ये देखिए यहाँ पे कुछ कमजोरी दिखी, यहाँ पर भी बार बार उसने फ्लक्चुएट किया, कमजोरी दिखी, यहाँ तेज़ी से फॉल हुआ और लोअर सर्किट लग गया। जो लोग यहाँ निकल गए निकल गए, जो लोग नहीं निकल पाए वो यहाँ फंसे रह गए। कितने दिन तक? 5%, 10%। तो यहाँ 15% का फ़ायदा हुआ, यहाँ 10% डाउन हो गया। तो फिर यहाँ पर इसमें लोगों ने फिर यहाँ पे निकलना चालू किया। फिर यहाँ पे हुआ क्या है, तेज़ी से फॉल हुआ तो लोग जो फंसे हुए थे उन लोगों ने यहाँ पे निकल गए, और यहाँ पर जैसे ही वो लोग निकले तो फिर से उसमें एक लोअर सर्किट के सिम्टम्स दिखे। हालांकि ऊपर चढ़ा लेकिन फिर से लोग बाहर निकलना चालू कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से यहाँ पर इसका लोअर सर्किट टूटा है, लोअर सर्किट टूटा, तेज़ी से बाइंग हुई, यहाँ पर फिर से कुछ लोग निकले। अब फ्रेंड्स आज तो हमारे यहाँ पे सीधा सीधा 5% इधर कहीं हमने बाई किया, सीधा सीधा 5% या 2.5% का हमको दिख गया है। कल यानी कि मंडे फिर से या तो 5% ओपन होगा या फिर इसमें लोअर सर्किट लग गया। तो फ्रेंड्स फिर से इसमें पता नहीं कब तक लोअर है। तो हाई रिस्क हाई गेन होते हैं, लेकिन हालांकि ये क्लोज हुआ है अपने अपर सर्किट के साथ। तो फ्रेंड्स इस तरह के स्टॉक्स में काफ़ी संभावना होती है कि भाई ये कल 5% ओपन हो, कल यानी कि मंडे को। तो चलिए नेक्स्ट, ये रहा फ्रेंड मंडे का स्टॉक्स। फिर से आ गया, हमारे दो स्टॉक बचे हुए थे उनका हम फिर से डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड्स ये कुछ मतलब बोले तो ये कुछ चाइना टाइप के स्टॉक हैं। चाइना बोले तो चलेंगे तो चांद तक, नहीं तो चाइना चौक तक। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये नॉर्मल ब्रेकआउट इंट्राडे पे बेस्ड नहीं है। ये आप लोगों को थोड़ा मैं एक्सप्लेन करता हूँ, जो लोग मेरे साथ काफ़ी लंबे समय से जुड़े हैं जो मार्केट में, वो लोग ईजिली समझ जाएंगे कि भाई काफ़ी सेफ कॉल रहेगा और <clears throat> थोड़ा अलग टेक्निक पे बेस्ड रहेगा। इतना ईजिली समझ में नहीं आएगा फ्रेंड्स, आप लोगों को थोड़ा ध्यान से सुनना पड़ेगा इसको, और जो लोग नॉलेजेबल है वो लोग समझ जाएंगे कि भाई मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। बाकी जो नहीं है उनको ठीक है, लेवल तो देके रखी है, बाई इसके ऊपर करना, शॉर्ट सेल इसके नीचे करना, डेड सेट। अब क्या होता है फ्रेंड्स, मैं बस समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर ये स्टॉक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना तेज़ी से इस लाइन पर ये अपना रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ रहे, कितना तेज़ी से बिल्कुल एग्जैक्ट स्केल पे किसी ने रख के लाइन खींची, इस तरह से यहाँ पर अपना रेजिस्टेंस फेस करा 1 2 3 4 5 6 1 वीक अराउंड 1 वीक से, ठीक है। तो अब क्या होता है अगर फ्रेंड्स ये आज यहाँ पे ब्रेक, कितना बड़ा कैंडल मिला, उसके कितना बुलिश कैंडल था, उसके बाद भी वो इसको ब्रेकआउट नहीं कर पाया। तो अब क्या होता है फ्रेंड्स, अब अगर इसको कैसे तो भी अगर ब्रेकआउट कर लेता है तो फ्रेंड्स लंबा सा स्पाइक देखने को मिलेगा।
1950 रुपये से कितना 70 रुपये के आसपास। क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे भी फ्रेंड्स उसने इतना बड़ा मूवमेंट दिखाया है तेजी से। एक ही कैंडल में उसने 5 मिनट के कैंडल स्टिक में उसने 70 रुपये का एक मूवमेंट दिखा दिया है। तो फ्रेंड यहाँ भी अब अगर कैसे तो भी अगर इसने ब्रेकआउट कितने दिन से नहीं तोड़ा, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन से इसने ब्रेकआउट नहीं दिया है। अब अगर हालांकि आज इसमें सबसे बड़ी बुलिश कैंडल बनी है, उस यहाँ पे टकरा के रुकी है। अब अगर इसको ब्रेकआउट देता है तो इसमें अच्छा खासा एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है। लेकिन अब हमको इसको पकड़ना कैसे है दोस्तों, और स्टॉप लॉस क्या लगाना है। स्टॉप लॉस का कोई डर नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि अगर इसको ब्रेकआउट दिया तो फिर नीचे आएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर उसमें तेज़ी से सपोर्ट ले लेगा वो। लेकिन फिर भी हम जस्ट सपोर्ट से 2-3 रुपये नीचे, 5 रुपये नीचे हम यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा देंगे, ठीक है। अब क्या होगा, एक और चीज़, हमको शॉर्ट सेलिंग साइड भी जा सकते हैं ऊपर छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के, क्योंकि ये यहाँ से बार बार नीचे जा रहा है। तो यहाँ पे हम इसी मोमेंट पे हम लोग यहीं कहीं पे हम शॉर्ट सेलिंग भी लगा सकते हैं। अगर सुबह इसने ब्रेकआउट नहीं दिया तो यहाँ ब्रेकडाउन दे, यहाँ पे नीचे की तरफ आएगा और हम छोटा सा ऊपर की तरफ स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं। अगर नीचे गया तो ठीक, अगर ऊपर तेज़ी से भागा तो यहाँ पे हमारे स्टॉप लॉस से हम आउट हो जाएंगे। छोटा सा लॉस है, लेकिन यहाँ पे नीचे की तरफ गया तो अच्छा खासा पैसा बन सकता है, ऊपर की तरफ गया तो तेज़ी से उसमें बाउंस मिलेगा। तो फ्रेंड्स अभी मैं लेवल बता देता हूँ आप लोगों को, ये रहे इसके लेवल्स। तो इस तरह फ्रेंड्स स्टॉक निकला हुआ है। तो कल अगर ब्रेकआउट देता है तो यहाँ ग्रीन लाइन पे हमको पेंडिंग बाय ऑर्डर लगाना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि तेज़ी से भागेगा, आप लोग उस समय नहीं संभाल पाओगे इसको। पहले से ही हमने ट्रेड टर्मिनल पे जाकर पेंडिंग ऑर्डर लगा दिए, कितने पे, 1955 पे, तो ठीक है आपकी कलेक्ट करता वो ले जाएगा। लेकिन आप सोचो कि नहीं भाई पहले एक्टिवेट होने तो फिर हम आराम से लगाएंगे, तो आप नहीं पकड़ पाओगे इस स्टॉक को। तेज हाँ डाउन साइड पकड़ सकते हो स्लोली, क्योंकि डाउन साइड स्लोली जाएगा वो, और इस जगह पे स्टॉप लॉस लगा दो। तो यानी कि बाई प्राइस पे सेल प्राइस का स्टॉप लॉस, सेल पे बाई प्राइस का स्टॉप लॉस, सिंपल सी स्ट्रेटजी फ्रेंड्स में। चलिए एक और देख लेते हैं भाई, ये रहा, जैसा कि शुरू में बताया था कि कई बार हमको वन डे का कैंडल स्टिक पैटर्न पे भी रीड करना होता है। तो यहाँ मैंने डेली कैंडल स्टिक पैटर्न पे यहाँ पे मैं एनालिसिस कर रहा हूँ इसका। तो फिर 1 2 3, ये कितना, ये तो पूरा एक 6 महीने का हो गया है, ठीक है चलने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर उसने सपोर्ट लिया अगस्त मंथ में, दिसंबर मंथ में फिर सपोर्ट लिया, और आज फिर यहाँ पर अपना लो लगा के बैठा हुआ है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हम कर लेते हैं 15 मिनट का कैंडल स्टिक, क्योंकि हमको लेवल्स निकालना है। लेवल्स मैंने दे के रखे दोस्तों, ये और लंबा हो जाएगा वीडियो में। यहाँ पे अगर छोटा छोटा चीज़ बताऊंगा तो मैं वापस डे कैंडल पे जा रहा हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स लेवल निकाल के रखें। अब अगर इसको ब्रेक डाउन करता है तो हमारा अच्छा खासा तेज़ी इसमें फॉल देखने को मिलने की संभावना बनती, क्योंकि काफ़ी अच्छा यहाँ पे सपोर्ट लिया है उसने और तेज़ी से गिरेगा तो अच्छा खासा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसके लेवल्स मैंने देकर रखे हैं।
तो इतना ही था दोस्तों, तो done for the week, so happy weekend. जिन लोगों को मैं टेलीग्राम लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे देकर रखी वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। व्हाट्सअप पे भी जो मैं फ्री व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर रखी है, जहाँ पर मैं अपर सर्किट का एक या दो स्टॉक्स डेली प्रोवाइड करवाता हूँ। सो thanks दोस्तों, thanks for watching, bye bye.